जारगर विदानतवा चुनाव से पहले मा गटबंधन ने घमासान फुरू हो गया है नाराज राज़त ने ज्यम्म को कहा कि अगर आप अच्छे तरीके से सीटों का बटवारा नहीं करेंगे तो हम गटबंधन तोड़ देंगे हम अकेले चुनाव लड़ेंगे आज मनुझा प्रेस को करेंगे जिसके बाद राजित का क्या स्टैंड है राजित का क्या फैसला है यह आज बताएंगे अगर ज्यम्म नहीं मानी तो आज गटबंधन भी तूट जाएगा मेरे साथ गने सम्राट जुडेंगे और हम आपको बताएंगे कि जारकन विदानतवा चुनाव म आखिर इसके पहले क्या हो गया है कि दोनों गटबंधन क्या तूट जायेगा इस बार बिलकुल नहीं है देखे बिहार में घटबंधन और देसं में घटबंधन करके महा घटबंधन 一रुपी को रोकने के लिए लेकिन देखिए अलग अलग जैसे ही चुनाओं लोग सब्सक्राइब के बाद अब राज्यों में चुनाओं हो रहे हैं और जब भी राज्यों में चुनाओं होता है उनके बीच मत्रियद हो जाता है इस बार भी वही देखने को में जारखन मुक्ति मोचा जाम जिसके नेतरी करता हमान सुरे ने सिबू सुरे ने इन्हों ने सीट बाठवारे का ऐलान किया दो दिन पहले हमान सुरे लेकिन इस बास अनराज होकर राष्टिये जनता दल ने जार्खन में बगावत कर दिया हमान सुरेन राहुल गांदी और तेजश्वी आदों तीनों की मौझूद्गी होती है इस बीच राष्टिये जनता दल ने आरोप लगाया कि हमारे नेताओं को इस ऐलान में क्यों नही खेल खेला था बैहार में तेजश्वी आदोंने मुकेश सणी को अपने साहत रखा था प्रेज कॉंटरेसमे लेकर जाता लेकिन सीट बटवारे की बात वी तो उन्होंने कहा कि हम अपने हिस्से रात में जाते हैं मुलाकात करते हैं हैं सब्सक्राइब कर लिए और राजद और वामदल के नेताओं को हम अपने हिंसे से जो बचीवी सीटे वो दे देंगे और इसी बात से ना राजी आज फाइनल दो प्रेस कंफेंस होने हैं दो नेताओं की प्रेस कंफेंस होनी है और इस प्रेस कंफेंस में देश भर के अंदर बीजेपी को रोकने के लिए जो मुहीम चलाई गई थी जो गटबंदन के ग्रूप रेखा किची गई थी उस गटबंदन का फाइनल मैच होगा आदव को बुलाय तक नहीं गया जहां पर हमनसुरी ने साफ मेसेज दे दिया है कि तेश्वे आदव की कोई तवज्व नहीं रह गई है जार्खंड में जार्खंड की चुनाओं में हर छेत्रीय दल अपने राज्जे में अपने पर्देश में अपनी पर्मुक्ध ताकत को देखना चाहती है ज्यार्खंड मुक्ति मौर्चा वरतमान में सरकार में राष्टिय जन्ता दल पिछले चुनाओं में उनिसी चुनाव में साथ सीटों पर चुनाव जड़ी थी छे सीटों पर वहार गए और एक सीटों पर जीप मिले और अभी भी जो है हमन्सुर ने लगबर की त्रही सीट देने की पेशकस की थी अलाकि सीटों का आकरण उनने कहा कि आप वामदल के साथ आपका बिहार में गटबंधन है तो आप यहां जारकन में ताल मिल करके ले लिए जबकि जारकन के अंदर लेट की पार्टी है उसने भी कहा कि हमें आठ से दस सीटे चाहिए और राश्टीर जनता दल को भी 20-20 सीटे की उम्हीदे थी जो संभाव नहीं थी लेकिन प्रेशर करने के चक्कर में गटमंधन तोड़ने तकी नौबत आगी है राजत का यह दावा जरूर है कि वह अकेले चुनाव के मैजार में जाकर बीजेपी को हरा सकते हैं उनके पास यह काने के लिए है कि जब वह बिहार में उनको मंत्री बना गया और हेमनी सुरेन उनको लगतार मंत्री बनाकर रखे कि सरकार हो दोनों में मंत्री रह लेकिन अभी क्या हुआ कि हमन सुरेन जब वापस जेल से आ है तो वह पूरे ज़ारखन में घूम घूम कर अपनी पाठी का परचार कर रहे थे मुहीं चला रहे सब्सक्राइब करेंगे चाहते लेंगेंगे हैं तो बीजेपी को ज्यादा से ज्यादा नुक्सान पहुंचा के वापस सत्ता में वापसी कर पाएंगे गनेश देखे इस पर सिनारियो बिल्कुल बदला होगा है 2019 के जैसा नहीं है 2024 2024 में बीजेपी के साथ इस पर चंपई सोरेन भी है चंपई सोरेन जो की जैमे में काफी सालों से थे वहीं से उन्होंने अपनी शुरुवात की है जूदेंगे में आपको इस भार बीजेपी लगवर्दास का पोरोसे नहीं है इस बार बीजेपी जारखन चुनाैजीतने के लिए जितने के लिए जो पूरा chronology है उसको बदल लिए बिलकुए इस बार हमता विश्वसर्वा जो एक अलग पीजिन है 54 दो जो मुख्षमंत्री चुके है उनको जिम्मिवारी दिए गए मुख बनाने के लिए और छिहरा बीजय पी ने जार्खन ने किसी एक का नहीं रखा अब तक छिहरा नहीं रखा था बीजेपी ने जार्खन में जिस बात को लेकर पूरे देश में बीजेपी कॉंग्रेस को कोश्थी थी राजत को कोश्थी थी जार्खन में वही काम हुआ है जिस परिवारबाद के खिलाब बीजेपी ने मुहीम छिड़ा था जार्खन में वो परिवारबाद की सीमा तू साजगी होती है अगर senior leader को नहीं देते हैं लोग सुभा चुनाओ का नतीज़ा सामने आया हर्याना चुनाओ के जो नतीज़ा वो सामने है जम्मुएन कस्मेरी में जो नतीज़ा है वो भी सामने है तो बीजेपी ने तमाम चुछे से सबक लेकर इस बार जारकर में फैसला किय कौन कितने सीटों पर चुनाओ लड़ेगा रोमीद्वार कौन-कौन होगी जो बीजेपी को टैकल कर पाया और शाहिद है कि जादा सीटे दे प्योंकि 2019 में बहुत जीत अच्छे खासी सीटों पर नहीं हो पाई थी RJD की एक सीट जीते थे थे वो लोग काया था कि कॉंग्रेस को जीतनी सीटे दी गई थी अगर यह सीटे नहीं दी गई होती तो साथ हमारी सरकार बनाने के लिए जो पूरी संख्या बले वह हम जुटा लेते 245 सीटे ऐसी थी राज़त की जहां मार्जिंग बहुत कम था तो राज़त को लग रहा था कि 24 सीट औ पूरुने फैसलेवल है कि ज्यादा सीट पत धार्कर में उनकी लड़ेग आए उनकी पाटी राजत को यह लग रहा है के अगर हम दोभाँ दिलाएंगे दिखाएंगे दंखम नहीं दिखाएंगे तो कि यहाजसे से प्रेश कंफेंस में अगर अब तक राज़त के ने खुलकर नहीं कहा है कि हम अलग चले जाएंगे अगर आप महाःष्ट में चुनाव है जारकन और महराष्ट का चुनाव इसलिए कहा जा रहा है कि समी फाइनल है अगर इस तरीके से बिहार में उप्चुनाओ भी है अगर जार्खन में यह गटबंदन थोड़ा भी कमजोर परता है तो इसका असर बीजेपी और एंडिया खेमिक लोगों को फायदा पहुंचेगा और इसका असर महा गटबंदन या इंडिया गटबंदन के अंदर ही दिख क्या हुआ और यहां अगर तेजश्वी आदो अगर आपने जीत प्याड़ होंगे यह राष्ट्य जनतास्तल को लगता है कि हमन सुरेंड को फायदा पहुँंचाना चाहते हैं तो बीजेपी से लड़ने के चक्कर में हमनको नुकसान पहुंचा देंगे अगर वो अकेले लड़ेंगे तो यहां कटबंदन तूड़ता है तो जाहिर सी बात है कि जो भी सीटे आने की उमीद थी हमां सुरेन के साथ लड़के राश्टे चलता तो लखो उसका नुक्सान हो सकता और बीजेफी को फायदा होगा महा कटबंदन और इंडिया कटबंदन में खटपट इंडिये को फायदा बिल्कुल गनेश यह देखना दुल्चस्कों का आज मनुझा प्रेस कॉन्फरेंस का यूजिन करेंगे और उसके बाद आट जीटी का क्या स्टैंड होगा इतने देर में क्या बातचीत हुए क्या क्य अंदर क्या बातचीत बनी या ना बनी यह देखना होगा और मनोजा की प्रेस कंफरेंस करने बैठेंगे तो उनके पास जो भी जो गाइडलाइन जारी करेंगे या संजय यादो जो रनीती बनाएंगे एक-एक सब्द वही होगा तरीक्या मनोजा का हो सकता है लेकिन गाइडलाइन लालो पर साथ यादो और तेजश्मी यादो काई होगा बिल्कुल गनेश बहुत-बहुत धन्यवाद देखना दुल्चस होगा जारिखंड भी विदानसवा चुनाव और इससे पहले महागटबंधन के जितने घटक दल है उन्हें के बीच टकराव शरू हो गया है नाराज आरज़ेडी ने हमन सोरेन को यह नाराज आरज़ेडी ने हमन सोरेन को अल्टिमेटम दे दिया है कहा है कि अगर आप अच्छे तरीक्जी से सीटों का बट्वारा नहीं करते हैं तो हम अकेले चुनाव लडईंगे देखना दुल्चस होगा तमाम खबरों से आपको रुबरू कराएंगे आप देखते रहेगेगा फश्विहार जार करें निवे दक भारतिया जनता पार्टी बिहार पनोर्मा क्रोप जो सोचता है वो करता है ये लो मुह मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुढ़निया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है मतला ये घर कैसे चलेगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डबा लाए अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुढ़निया में हम रहेंगे कहाँ अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाय का डबा अलग से लाया हूँ अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर, आलिशान, जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग अड़े अड़े, आप क्यों मुझ मिठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे है घर वापसी की खुशी पुर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious, lifestyle redefined